दोस्तों, अगर आपने भी 2024 में बिहार बोर्ड से 11th में अपना नामांकन करवाए हैं, यानी कि 2026 में बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट का फाइनल एग्जाम देने वाले हैं, तो आप सभी विद्यार्थियों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट निकल करके आ चुकी है, क्योंकि आप सभी विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भराना शुरू हो चुका है। आप जानते होंगे जितने भी विद्यार्थी 11th में नामांकन लेते हैं उन सभी विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन होता है, जिसके बाद ही आप अपना एग्जाम दे पाते हैं। तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है वो भराना शुरू हो चुका है। तो कब से कब तक आप लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा जाएगा, कितना आप लोगों को आवेदन शुल्क देना होगा, कौन स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, पूरी प्रक्रिया जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। और वीडियो का आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। साथ ही हमारे What's app Channel को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे What's app Channel का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, क्योंकि जो भी छोटी बड़ी अपडेट आती है, जिस टॉपिक पर हम वीडियो नहीं बना पाते हैं, उसकी जानकारी सबसे पहले हम अपने What's app Channel के माध्यम से आप तक पहुंचाते हैं। तो हमारे What's app Channel से जुड़े रहिएगा, तो सभी जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा एक ऑफिशियल सूचना जारी किया गया है, जिसमें यहाँ पर बताया गया है सत्र 2024 से 26 में मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में इंटरमीडिएट यानी कि ग्यारहवीं कक्षा में नामांकित नियमित कोटि के विद्यार्थियों के लिए एवं स्वतंत्र कोटि के विद्यार्थियों के लिए सूचीकरण यानी कि आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है उसके लिए यहाँ पर अनुमादित आवेदन भरे जाने एवं शुल्क जमा करने के संबंध में आवश्यक सूचना जारी किया गया है। तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुका है। इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है, कब से कब तक आप लोगों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चलेगी। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे तो इस नोटिफिकेशन में संपूर्ण जानकारी यहाँ पर दे दिया गया है। आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो दो खंड में रहेगा, खंड ए और खंड बी में यहाँ पर रहेगा। खंड ए का जो जानकारी है वो पहले से ही आप लोगों का फिलअप रहता है, खंड बी का जानकारी आप लोगों को फिलअप करना होता है। उसके बाद यहाँ पर जो आप लोगों का एक कॉलम रहता है आधार नंबर का, जहाँ पर आपको आधार नंबर देना है। अगर आप आधार नंबर देते हैं तो नीचे आपको जस्ट आधार नंबर वाले बॉक्स के नीचे आपको एक कॉलम मिलेगा सिग्नेचर का, वहां पर आपको सिग्नेचर नहीं करना है। अगर आप अपना आधार नंबर नहीं देते हैं तो वहां पर आपको सिग्नेचर करना है। तो यहाँ पर सभी स्टूडेंट के पास आधार नंबर होगा तो वहां पर अपना आधार नंबर दे दीजिएगा और उस बॉक्स में सिग्नेचर नहीं कीजिएगा जो आधार नंबर के जस्ट नीचे होगा।
बाकी जो भी जगह आपको सिग्नेचर करना होगा उन सभी जगह पे सिग्नेचर कीजिएगा, सिर्फ आधार नंबर के नीचे सिग्नेचर नहीं कीजिएगा, इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों इसके लिए जो आप लोगों का आवेदन शुल्क जमा करना होगा वो कितना जमा करना होगा, कब से कब तक आप लोगों का रजिस्ट्रेशन चलेगा उसका जानकारी बता देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह नौ दो हज़ार चौबीस से आप लोगों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू किया गया है, जिसके लिए बाईस नौ दो हज़ार चौबीस तक आप लोगों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चलेगा। तो बाईस नौ दो हज़ार चौबीस से पहले आप अपना रजिस्ट्रेशन हर हाल में करवा लीजिएगा। अगर आपका रजिस्ट्रेशन छूट जाता है तो फिर आपको परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दिया जाएगा, क्योंकि आप लोगों का जो एडमिट कार्ड जारी किया जाता है वो इसी बेस पर जारी किया जाता है। आप लोग जिस अनुसार अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरेंगे उसी अनुसार आप लोगों का एडमिट कार्ड भी जारी होगा। तो इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। और जो भी जानकारी आप लोगों को रजिस्ट्रेशन फॉर्म में देना है वो सभी जानकारी को अच्छे से ध्यानपूर्वक भरिएगा, कहीं भी आप किसी प्रकार की गलती नहीं कीजिएगा। यहाँ पर आप लोगों को जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया अपनानी है वो ऑफलाइन माध्यम से अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना होगा। सबसे पहले आप सभी विद्यार्थी को अपने कॉलेज जाना होगा या फिर स्कूल में आपका नामांकन हुआ है तो स्कूल में जाना होगा। वहाँ के प्रधानाध्यापक से आपको अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्राप्त करना होगा और उनके द्वारा जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको दिया जाएगा उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आपको अच्छे से ध्यानपूर्वक भर देना है। उसके बाद उसमें मांगी गई सभी आवश्यक दस्तावेज को अटैच करना होगा, यानी कि सभी दस्तावेज का छाया प्रति आपको लगाना होगा। उसके बाद आपको आवेदन शुल्क के साथ 22 सितंबर 2024 से पहले आपको अपने कॉलेज में जमा कर देना होगा। अगर उसके बाद आप जमा करते हैं तो फिर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, इसलिए 22 सितंबर 2024 से पहले ही अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा। अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए आवेदन शुल्क क्या देना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जानकारी दे दिया गया है, लेकिन इसमें आपको धुंधला दिख रहा होगा, सही से नहीं दिख रहा होगा। तो उसके लिए हम ले चलते हैं आपको Online Helps डॉट इन के वेबसाइट पे। तो उसके लिए आपको गूगल ओपन करना है, Online Helps डॉट इन लिख करके सर्च करना है। अब जैसे ही online helps dot I N लिख करके सर्च करेंगे, इस प्रकार से Online Helps डॉट इन का वेबसाइट का लिंक मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आएंगे तो नीचे आना है, नीचे लेटेस्ट अपडेट वाले कैटेगरी में आप देखेंगे Bihar board inter registration form 2024 से 26 का विकल्प मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का एक न्यू पेज खुलेगा। इस पेज का डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो वहां से आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर देखेंगे सभी जानकारी को हम इस आर्टिकल में बता दिए हैं। आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो भराना ग्यारह सितंबर 2024 से शुरू हो चुका है और 22 सितंबर 2024 तक आप लोगों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चलेगी। आर्ट, कॉमर्स, साइंस एवं वोकेशनल कोर्स वाले भी स्टूडेंट इसके लिए अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं।
अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इस आर्टिकल में एक एक जानकारी को विस्तार पूर्वक बताई गई है, तो एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेट दिया गया और यहाँ पर आप देखेंगे तो आप लोगों का जो एप्लीकेशन फी है वो यहाँ पर दे दिया गया है। तो यहाँ पर जो स्वतंत्र कोटि के छात्र छात्रा है उनको नौ सौ पंद्रह रुपये का शुल्क देना होगा और जो नियमित कोटि के छात्र छात्रा है उनको पाँच सौ पंद्रह रुपये का शुल्क देना होगा। तो यहाँ पर आकर के सभी जानकारी को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा और यहीं पर आप देखेंगे तो आपको सभी जानकारी मिल जाएगी कि किस स्टूडेंट को कितना फी पेमेंट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, इम्पोर्टेंट लिंक दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे सभी स्ट्रीम का जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करने का लिंक दिया गया है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है विद्यालय महाविद्यालय के प्रधानाचार्य से प्राप्त करें, यानी कि आप लोगों को जो अपना फॉर्म प्राप्त करना है वो विद्यालय या महाविद्यालय के प्रधानाध्यापक से प्राप्त करना है। तो इसके लिए आप सभी को अपने स्कूल कॉलेज में जाना होगा, वहीं से आप लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा जिसे आपको भर करके जमा करना होगा। आपको अपने स्कूल कॉलेज में ही जमा करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे में ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक दिया गया है, तो यहाँ पर जो क्लिक here का लिंक मिलता है इस पर क्लिक करके आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसे आप खुद से भी पढ़ सकते हैं। इसमें सभी जानकारी को प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पर 22 सितंबर 2024 से पहले अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा। अब दोस्तों अगर आप कमेंट करेंगे कि इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे भरना है तो उसके ऊपर हम वीडियो बना देंगे, क्योंकि यहाँ पर जो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा वो आपको स्कूल कॉलेज से मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो आप लोगों को रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है वो खुद से भरना है। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने में गलती करेंगे, तो इसलिए अगर आप कमेंट करेंगे तो हम इसके ऊपर वीडियो बना देंगे, जिसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने में कहीं भी किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी और बड़े ही आसानी से आप सही सही अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म को भर पाएंगे। तो दोस्तों फिलहाल आज के बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।